नमस्कार दोस्तों, CASS Classes में एक बार फिर से आप सभी का मैं चंद्रहास स्वागत करता हूं। और आज की इस वन लाइनर सीरीज में हम एचएसएससी की दृष्टि से जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों को पढ़ेंगे। ऐसे क्वेश्चन जो ज़रा सिलेबस से हटके हैं परंतु उसके बावजूद भी एचएसएससी वाला एग्जाम में पूछता है। ऐसे क्वेश्चन जो आपकी नज़र में पहले नहीं आए होंगे, आज ऐसे प्रश्नों को आप पहली बार पढ़ेंगे। आप पहली बार पढ़ेंगे, ऐसे प्रश्न लगभग बहुत कम करवाए जाते हैं। तो आज हम ऐसे प्रश्नों के ऊपर नज़र डालेंगे जो एचएसएससी की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हम ये चाहते हैं कि यदि पूरा कोर्स हम एचएसएससी के माध्यम से करवा रहे हैं तो कोई भी आपका प्रश्न ना छूट पाए और कोई भी आपका प्रश्न ना छूट पाए, इसीलिए हमने वन लाइनर सीरीज शुरू की है आप लोगों के कहने के ऊपर कि सारे प्रश्न आपके बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, जींद रियासत की तहसीलदारी छोड़कर किसने प्रजामंडल आंदोलन शुरू किया था? जींद जो रियासत थी उस रियासत की तहसीलदारी छोड़कर किसने, किस व्यक्ति ने जींद से प्रजामंडल आंदोलन की शुरुआत की थी? तो आप बताएंगे हीरा सिंह चिनारिया। जींद रियासत की तहसीलदारी छोड़कर किस व्यक्ति ने जींद से प्रजामंडल आंदोलन की शुरुआत की थी? तो आप बताएंगे हीरा सिंह चिनारिया। कौन हुआ करता था? हीरा सिंह चिनारिया। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्ले मिंटो सुधार का विरोध बाल मुकुंद गुप्त ने किस पत्र के माध्यम से किया था? बाल मुकुंद गुप्त के बारे में आपने सुना होगा। बाल मुकुंद गुप्त जिनके गुरु का नाम होद्दू खा था। बाल मुकुंद गुप्त जिनका संबंध गुड़ियानी, झज्जर, रेवाड़ी से रहा है। एक टाइम ऐसा था कि वो जो गुड़ियानी है वो पढ़ता था कहाँ पर, तो आप बताएंगे झज्जर में। एक टाइम ऐसा था कि वो झज्जर पढ़ता था रोहतक में, लेकिन आज वो गुड़ियानी पढ़ता है रेवाड़ी में। और उसी रेवाड़ी से, गुड़ियानी गांव से बाल मुकुंद गुप्त का संबंध है, जिनके गुरु का नाम होद्दू खा था। ये बाल मुकुंद गुप्त जिसका हिंदी और उर्दू के ऊपर समान अधिकार था। हिंदी में हिंदुस्तान और हिंद बंगवासी और उर्दू में अखबार ए चुनार और कोहिनूर समाचार पत्र किसने निकाले थे? तो आप बताएंगे बाल मुकुंद गुप्त ने निकाले थे। लेकिन 1909 में जो मार्ले मिंटो सुधार आया था उस सुधार के खिलाफ किसने पत्र निकाले थे? बाल मुकुंद गुप्त ने। और जो मार्ले मिंटो सुधार के खिलाफ जो बाल मुकुंद गुप्त ने पत्र निकाला था वो था शिव शंभू का चिट्ठा। एक बार क्वेश्चन को फिर से देख लेते हैं।
मार्ले मिंटो सुधार का विरोध बाल मुकुंद गुप्त ने किस पत्र के माध्यम से किया था? तो मार्ले मिंटो सुधार का विरोध बाल मुकुंद गुप्त ने शिव शंभू का चिट्ठा, जो शिव शंभू का चिट्ठा है, इसके माध्यम से किया था। इसका विरोध किया था, वो किसके माध्यम से किया था? तो आप बताएंगे शिव शंभू का चिट्ठा। उसके बाद में किस जिले के जाटों पर आर्य समाज का प्रभाव अधिक था? हरियाणा का वह जिला जिसके ऊपर, हरियाणा का वह डिस्ट्रिक्ट जिसमें जाटों की अधिकता थी और उन जाटों की अधिकता वाला डिस्ट्रिक्ट जिसके ऊपर आर्य समाज का प्रभाव सबसे ज्यादा रहा है। हरियाणा में आर्य समाज का प्रभाव किस जिले के जाटों पर सबसे ज्यादा रहा है? तो आप बताएंगे हरियाणा में आर्य समाज का प्रभाव सबसे ज्यादा रोहतक के जाटों के ऊपर रहा है। हरियाणा में आर्य समाज की पहली शाखा रेवाड़ी में 1880 में महर्षि दयानंद सरस्वती ने खोली थी। उससे पहले साल, उससे पहले साल अठारह सौ उनासी में 1879 के अंदर महर्षि दयानंद सरस्वती, महर्षि दयानंद सरस्वती ने हरियाणा की पहली गौशाला, हरियाणा की पहली गौशाला रेवाड़ी के अंदर खोली थी और विश्व की प्रथम गौशाला थी जो भारत की भी प्रथम गौशाला हुआ करती थी अठारह सौ उनासी में। और उसी अठारह सौ उनासी में हरियाणा की, हरियाणा राज्य की पहली नहर या सबसे पुरानी नहर या सबसे सुप्रसिद्ध नहर पश्चिमी यमुना नहर ताजेवाला से निकाली गई थी। लेकिन हमारा तो क्वेश्चन ये है कि किस जिले के जाटों के ऊपर आर्य समाज का प्रभाव सबसे ज्यादा रहा है? तो आप बताएंगे रोहतक के जाटों के ऊपर, रोहतक जिले के जाटों के ऊपर। हरियाणा में आर्य समाज की पहली शाखा 1880 में रेवाड़ी में खुली थी बच्चे, लेकिन हरियाणा में आर्य समाज की दूसरी शाखा रोहतक में खुली थी। और रोहतक में आर्य समाज की दूसरी शाखा कब खुली थी? तो आप बताएंगे 1883 के अंदर, 1883 के अंदर आर्य समाज की दूसरी शाखा रोहतक में खुली थी। क्लियर है? तो चलिए, हरियाणा में होम रूल लीग, हरियाणा में, हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य असफल होने के बाद, हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य असफल होने के बाद पंडित नेकीराम शर्मा बाल गंगाधर तिलक को कहां बुलाने गए थे? हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य असफल होने के बाद, हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य असफल होने के बाद पंडित नेकीराम शर्मा बाल गंगाधर तिलक को कहाँ बुलाने गए थे? तो आप बताएंगे पूना, महाराष्ट्र। कहाँ बुलाने गए थे? तो आप बताएंगे पूना महाराष्ट्र के अंदर बुलाने गए थे। प्यारे बच्चे, एक बार आप थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा।
बाल गंगाधर तिलक के होम रूल अभियान के सदस्य पंडित नेकीराम शर्मा बने ही कब थे? बाल गंगाधर तिलक का जो होम रूल अभियान था उसके सदस्य पंडित नेकीराम शर्मा कब बने थे? तो आप बताएंगे 1916 में। कब बने थे? 1916 में। ये पंडित नेकीराम शर्मा जिसने 1914 से 18 तक जो विश्व युद्ध चला था, उस विश्व युद्ध में सैनिक भर्ती का मुख्य केंद्र रोहतक हुआ करता था और रोहतक से 22,144 सैनिक भर्ती हुए थे और उस सैनिक भर्ती का विरोध पंडित नेकीराम शर्मा ने किया था। उस सैनिक भर्ती का विरोध किसने किया था? पंडित नेकीराम शर्मा ने। और ये पंडित नेकीराम शर्मा बाल गंगाधर तिलक के स्वराज अभियान के सदस्य बने थे 1916 में। बाल गंगाधर तिलक के होम रूल लीग के सदस्य बने थे 1916 में। लेकिन हरियाणा में होम रूल लीग की असफल होने के बावजूद, हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य असफल होने के बाद ये बाल गंगाधर तिलक को हरियाणा लेकर आते हैं। लेकिन ये बाल गंगाधर तिलक को हरियाणा लेकर आने के लिए कहाँ बुलाने जाते? बाल गंगाधर तिलक को कहाँ बुलाने गए थे? तो आप बताएंगे पूना महाराष्ट्र के अंदर। कहाँ पर गए थे? पूना महाराष्ट्र में। उसके बाद में नेक्स्ट जो पर्सन है, जो और भी अच्छा पर्सन है, वो कौन सा है वो देखें। नेक्स्ट जो पर्सन है, हरियाणा में होम रूल लीग का कार्य हो गया। असहयोग आंदोलन के दौरान हरियाणा के किस व्यक्ति ने हरियाणा में राय बहादुर का पद छोड़ दिया था? असहयोग आंदोलन का आपने नाम सुना होगा। असहयोग आंदोलन के दौरान हरियाणा का वह व्यक्ति जिसने राय बहादुर का पद छोड़ा था। असहयोग आंदोलन के दौरान राय बहादुर का पद लाला मुरलीधर ने छोड़ा था। असहयोग आंदोलन के दौरान यदि आपसे पूछे कि हरियाणा में किस व्यक्ति ने राय बहादुर का पद छोड़ दिया था, तो आप बताएंगे लाला मुरलीधर ने। असहयोग आंदोलन के दौरान हरियाणा का वह व्यक्ति जिसने राय बहादुर का पद छोड़ा था वो व्यक्ति कौन हुआ करता था आपके बच्चे? तो आप बताएंगे लाला मुरलीधर। ये लाला मुरलीधर जिसका जन्म तो पलवल में हुआ था लेकिन कर्मभूमि अंबाला है, जिसे the grand old man of Punjab के नाम से जानते हैं। और इसी लाला मुरलीधर के प्रयासों से हरियाणा में कांग्रेस की पहली शाखा 1886 में अंबाला में खुली थी। और इस व्यक्ति ने रोलेट एक्ट के विरोध में भी ब्रिटिश शास-, ब्रिटिश सरकार से कह दिया था कि यदि रोलेट एक्ट का वि-, यदि रोलेट एक्ट यहाँ आया तो हम सभी पुरस्कार और सम्मान वापस कर देंगे। रोलेट एक्ट के विरोध में असहयोग आंदोलन के दौरान, असहयोग आंदोलन के दौरान तो इन्होंने राय बहादुर का पद छोड़ा था, लेकिन रोलेट एक्ट के विरोध में अपने सभी पुरस्कार और सम्मान वापस करने का फैसला किस व्यक्ति ने लिया था? लाला मुरलीधर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा रेखा निर्धारण करने के लिए अप्रैल 1955 में आयोग हरियाणा में सबसे पहले कहां पहुंचा था? अरे सीमा रेखा निर्धारण करने के लिए अप्रैल 1955 में आयोग कहां पहुंचा था? तो आप बताएंगे रोहतक के अंदर। सीमा रेखा का निर्धारण करने के लिए आयोग अप्रैल 1955 में सबसे पहले कहां पहुंचा था? तो मेरे प्यारे बच्चों बताओगे कहां पर पहुंचा था? रोहतक के अंदर पहुंचा था। कहां पहुंचा था? रोहतक में। अप्रैल 1955 में जो सीमा रेखा आयोग था वो कहां पर पहुंचा था? रोहतक में। साइमन कमीशन, साइमन कमीशन के विरोध में किस नगरपालिका ने प्रस्ताव पास किया था? साइमन कमीशन का विरोध करना है और साइमन कमीशन के विरोध में हरियाणा के किस, वर्तमान में किस जिले की नगरपालिका ने, हरियाणा की किस शहर की नगरपालिका ने प्रस्ताव पारित किया था? तो आप बताएंगे झज्जर की नगरपालिका ने। कौन सी नगरपालिका ने? झज्जर की नगरपालिका ने। वर्ष 1946 में गठित राष्ट्रीय सरकार में हरियाणा के कौन से कांग्रेसी नेता थे? 1946 में आपने पॉलिटी के अंदर पढ़ा होगा। 1946 में जब अंतरिम सरकार का गठन होता है, 1946 में जब राष्ट्रीय सरकार का गठन होता है, तो उस राष्ट्रीय सरकार में हरियाणा का कौन सा कांग्रेसी नेता शामिल था? 1946 में अंतरिम सरकार का गठन होता है, उस सरकार में हरियाणा का कौन सा नेता शामिल हुआ करता था? तो मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे भैया, आप बताओगे चौधरी लहरी सिंह हुआ करता था। उसके बाद में मणिपुर में आजाद हिंद फौज की तरफ से पहली बार झंडा किसने फहराया था? मणिपुर, मणिपुर में आजाद हिंद फौज की तरफ से, मणिपुर में आजाद हिंद फौज की तरफ से पहली बार झंडा किसने फहराया था? मेजर सूरजमल ने। मेजर सूरजमल जिसका संबंध हरियाणा से था। कहां से था? हरियाणा से। हरियाणा के मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी? बहुत बार एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में पूछता है कि हरियाणा का जो मैदानी भाग है, हरियाणा का जो मैदानी भाग है, उस मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो आप बताएंगे उस मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई है 700 से 900 मीटर। हरियाणा के मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो आप बताएंगे 700 से 900 मीटर है। लेकिन इसी के साथ में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी झील मैदानी क्षेत्र की झीलें हैं? तो नजफगढ़ और बीबीपुर जो झील है, नजफगढ़ और बीबीपुर जो झील है वो मैदानी क्षेत्र की झीलें हैं। प्यारे बच्चों, यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को साथ के साथ में शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना, ताकि और आप अपने दोस्तों से बोल लें कि वो CASS Classes के ऊपर आएँ और CASS Classes पे हमारे साथ में पूरा कोर्स पढ़ें, ठीक है।
डॉक्टर जसवीर सिंह की पुस्तक का नाम बताइए जिसमें हरियाणा को आठ भागों में बांटा। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और क्वेश्चन पूछा जाता है कि डॉक्टर जसवीर सिंह के अनुसार हरियाणा है, उस हरियाणा को मुख्य रूप से आठ भागों में बांटा गया था डॉक्टर जसवीर सिंह के अकॉर्डिंग। लेकिन डॉक्टर जसवीर सिंह की कौन सी पुस्तक के अकॉर्डिंग, तो आप बताएंगे an agricultural geography of Haryana. An agricultural geography of Haryana पुस्तक के तहत हरियाणा प्रदेश को आठ भागों में बांटा गया है। और ये पुस्तक किसकी थी, थी तो आप बताएंगे डॉक्टर जसवीर सिंह। किसकी? डॉक्टर जसवीर सिंह। हरियाणा में शीतकाल में औसत तापमान कितना होता है? तो आप बताएंगे बारह डिग्री सेल्सियस। हरियाणा में ग्रीष्म काल में औसत तापमान कितना होता है? तो आप बताएंगे पैंतीस डिग्री सेल्सियस। एवरेज टेम्परेचर यदि आपसे पूछता है ठंडी के दिनों में शीत ऋतु के अंदर, तो आप बताएंगे बारह डिग्री सेल्सियस। यदि एवरेज टेम्परेचर, एवरेज टेम्परेचर औसत तापमान आपसे पूछता है सर्दी के, गर्मी के दिनों में, तो पैंतीस, गर्मी में पैंतीस डिग्री सेल्सियस, सर्दी में बारह। फरीदाबाद में बड़खल झील का निर्माण कौन सी सिंचाई परियोजना के तहत हुआ था? यह भी अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि फरीदाबाद में जो बड़खल झील है, ये बड़खल झील उन्नीस सौ सैंतालीस सिंचाई परियोजना के तहत बनी थी। फरीदाबाद में जो बड़खल झील है, इस बड़खल झील का निर्माण उन्नीस सौ सैंतालीस सिंचाई परियोजना के तहत हुआ था। बड़खल झील अरावली की पहाड़ियों में स्थित है। अरावली की पहाड़ियों में स्थित है बड़खल झील। तो इस बड़खल झील के चारों तरफ जो मिट्टी मिलती है, इस बड़खल झील के चारों तरफ जो मिट्टी मिलती है <clears throat> वो पथरीली मिट्टी है। कौन सी मिट्टी है बच्चे? तो आप बताएंगे पथरीली मिट्टी। उसके बाद में गिरिपादीय मृदा को हरियाणा में किस नाम से जानते हैं? गिरिपादीय जो मृदा है, इस गिरिपादीय मृदा को हरियाणा में किस नाम से जाना जाता है? तो घर व कंधी के नाम से। अब आपके मन में आ रहा होगा कि गिरिपादीय मैदान है ये कौन सी दिशा में मिलता है? गिरिपादीय मैदान हरियाणा की उत्तर पूर्व दिशा में है। गिरिपादीय मैदान उसी दिशा में है जिस दिशा में शिवालिक हैं। गिरिपादीय मैदान उसी दिशा में है जहां पर हिमाचल प्रदेश लगता है। अरे गिरिपादीय मैदान पंचकुला, अंबाला और यमुनानगर में है। और गिरिपादीय मैदान की जो मर्दा है, गिरिपादीय मैदान की जो मर्दा है उसे स्थानीय भाषा में किस नाम से जानते हैं? तो आप बताएंगे घर या कंधी के नाम से। घर या कंधी के नाम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। घर या कंधी के नाम से उसे जाना जाता है।
लवणता व क्षारीयता से ग्रस्त मृदाओं को स्थानीय भाषा में किस नाम से जानते हैं? जो मृदा लवणता व क्षारीयता से ग्रस्त है, जो मृदा लवणता व क्षारीयता से ग्रस्त है, उस मृदा को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो आप बताएंगे रेहे या कल्लर के नाम से। जो मृदा लवणता व क्षारीयता से ग्रस्त है उसको स्थानीय भाषा में रेहे या कल्लर के नाम से जाना जाता है। उसके बाद में कौन सी मृदा को डाकर के नाम से जानते हैं? कौन सी मृदा ऐसी है जिसे डाकर के नाम से जाना जाता है? तो भारी मृदा को। कौन सी मृदा को डाकर के नाम से जानते हैं बच्चे? तो आप बताएंगे भारी मृदा को डाकर के नाम से जाना जाता है। हरियाणा के किस जिले में उदासीन प्रतिक्रिया वाली मिट्टी मिलती है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अब की बार हरियाणा में किस जिले में, हरियाणा के कौन से जिले में उदासीन प्रतिक्रिया वाली मिट्टी मिलती है? तो आप बताएंगे यमुनानगर में। यमुनानगर में उदासीन प्रतिक्रिया वाली मिट्टी मिलती है। हरियाणा के किस जिले में लाल चेस्टनट मिट्टी सबसे ज़्यादा मिलती है? तो लाल चेस्टनट मिट्टी का जिक्र करें तो वो भी यमुनानगर में। हरियाणा में सबसे ज़्यादा लाल चेस्टनट मिट्टी यमुनानगर में, सबसे ज़्यादा उदासीन प्रतिक्रिया वाली मिट्टी भी कहाँ पर मिलती है? तो यमुनानगर में। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, आपको अच्छी भी लगी होगी। और यदि वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को स्टडी ग्रुप में फैलाएं ताकि हमारे थोड़े से सब्सक्राइबर बढ़ जाएं, यूट्यूब वगैरह से हमें कुछ मिलने लग जाएं। आपके लिए बिल्कुल फ्री चल रहा है, ठीक है। तो आप अपने दोस्तों से भी बोलें कि यहाँ CASS Classes पे आकर मेहनत करो। हकीकत में हम इतनी मेहनत करवाएंगे बहुत, और आप देख ही रहे हैं कि मेहनत लगातार आपको वीडियो मिल रही है। ये सब आपकी मेहनत के कारण ही वन लाइनर सीरीज शुरू की है। जो पर्सन सिलेबस में नहीं हो पाए हम उन पर्सनों को वन लाइनर सीरीज में बहुत अच्छे तरीके से करवाएंगे। तो आप अपने दोस्तों से भी बोलें, आप भी लगातार अपना प्यार और सहयोग है वो हमारे साथ में बनाकर रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। धन्यवाद दोस्तों।